बोलिए शंकर भगवान की जय। प्रिय श्रोताओं, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन शनिवार का दिन पड़ने से इसे शनि प्रदोष व्रत कहा जाता है। सायंकाल के बाद और रात्रि आने के पूर्व दोनों के बीच का जो समय होता है उसे प्रदोष कहते हैं। व्रत करने वाले को उसी समय भगवान शंकर का पूजन करना चाहिए। प्रदोष व्रत करने वालों को त्रयोदशी के दिन दिन भर भोजन नहीं करना चाहिए। शाम के समय जब सूर्यास्त में तीन घड़ी का शेष समय रह गया है, तब स्नान आदि कर्मों से निवृत्त होकर के श्वेत वस्त्र धारण करके तत्पश्चात संध्या वंदन करने के बाद शिवजी का विधि विधान के साथ पूजन प्रारंभ करे। पूजा के स्थान को स्वच्छ जल से धोकर वहाँ मंडप बनाए। वहाँ पांच रंगों से पुष्पों से पद्म पुष्प की आकृति बनाकर कुश का आसन बिछाए। आसन पर पूर्वाभिमुख होकर के बैठ जाए। उसके बाद भगवान शंकर का ध्यान करे। करोड़ों चंद्रमा के समान कांतिवान, त्रिनेत्रधारी, मस्तक पर चंद्रमा का आभूषण धारण करने वाले, पिंगल वर्ण के जटाजूटधारी, नीलकंठ तथा अनेक रुद्राक्ष मालाओं से सुशोभित, वरदहस्त त्रिशूलधारी, नागों के कुंडल पहने, व्याघ्र चर्म धारण किए हुए, रतन जड़ित सिंहासन पर विराजमान शिवजी का ध्यान करना चाहिए। प्रिय श्रोताओं, प्रदोष व्रत के व्रत के उद्यापन की क्या विधि है, आइए वह विधि हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। प्रातःकाल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर के रंगीन वस्त्रों से मंडप बनाए। फिर उस मंडप में शिव पार्वती की प्रतिमा स्थापित करके विधिवत पूजन करें। तदनंतर शिव पार्वती के उद्देश्य से खीर से अग्नि में हवन करना चाहिए। हवन करते समय ओम उमा सहित शिवाय नमः मंत्र से 108 बार आहुति देनी चाहिए। इस प्रकार ओम नमः शिवाय के उच्चारण से शंकर जी के निमित्त आहुति प्रदान करें। हवन के अंत में किसी धार्मिक व्यक्ति को सामर्थ्य के अनुसार दान करना चाहिए। ऐसा करने के बाद ब्राह्मणों को भोजन दक्षिणा से संतुष्ट करना चाहिए। व्रत पूर्ण हो जाए वाक्य बोलकर के ब्राह्मणों से कहलवाना चाहिए। ब्राह्मणों की आज्ञा पाकर के अपने बंधु बांधवों को साथ में लेकर मन में भगवान शंकर का स्मरण करते हुए व्रती को भोजन करना चाहिए। इस प्रकार उद्यापन करने से व्रती पुत्र पौत्र आदि से युक्त होता है तथा आरोग्य लाभ प्राप्त करता है। उसके अतिरिक्त वह अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करता है एवं संपूर्ण पापों से मुक्त हो जाता है, ऐसा स्कंद पुराण में कहा गया है। प्रिय भक्तों, अब आपको हम बताएंगे त्रयोदशी व्रत के महात्म्य के बारे में। त्रयोदशी अर्थात प्रदोष का व्रत करने वाला मनुष्य सदा सुखी रहता है। उसके संपूर्ण पापों का नाश इस व्रत से हो जाता है। इस व्रत के करने से विधवा स्त्रियों को अधर्म से ग्लानि होती है और सुहागन नारियों का सुहाग अटल रहता है। बंदी कारागार से छूट जाता है। जो स्त्री जिस कामना को लेकर इस व्रत को करती है उसकी सभी मनोकामना कैलाशपति शंकर जी पूरी करते हैं। सूत जी कहते हैं, त्रयोदशी का व्रत करने वाले को सौ गोदान का फल प्राप्त होता है। इस व्रत को जो विधि विधान और तन मन धन से करता है, उसके सभी दुख दूर हो जाते हैं। सभी माता बहनों को ग्यारह त्रयोदशी या पूरे साल की छब्बीस त्रयोदशी पूरी करने के बाद ही उद्यापन करना चाहिए। त्रयोदशी के दिन जो बार पड़ता है, उसी का त्रयोदशी व्रत करना चाहिए तथा उसी दिन की कथा पढ़नी एवं सुननी चाहिए। इन सभी से अविष्ट फलों की प्राप्ति होती है। आइए प्रिय भक्तों, शनि प्रदोष व्रत की कथा प्रारंभ करते हैं। गर्गाचार्य जी ने कहा, हे महामते, आपने शिवशंकर भगवान प्रसन्नता हेतु समस्त प्रदोष व्रतों का वर्णन किया। अब हम शनि प्रदोष विधि सुनने की इच्छा हमारी रखते हैं। सुकृपा करके सुनाइए। तब सूत जी बोले, हे ऋषियों, निश्चित रूप से आपका शिव पार्वती के चरणों में अत्यंत प्रेम है। मैं आपको शनि प्रदोष व्रत की कथा एवं विधि बतलाता हूँ, सो ध्यानपूर्वक सुनिए। पुरातन कथा है कि एक निर्धन ब्राह्मण की स्त्री दरिद्रता से दुखी होकर के सांड ऋषि के पास जाकर बोली, हे महामुनि, मैं अत्यंत दुखी हूँ। दुख निवारण का कोई उपाय बतलाइए। मेरे दोनों पुत्र आपकी शरण में हैं। मेरे ज्येष्ठ पुत्र का नाम धर्म है, जो कि राजपुत्र है, और लघु पुत्र का नाम शुचिव्रत है। अतः हम दरिद्री हैं, आप ही हमारा उद्धार कर सकते हैं। इतनी बात सुनकर के ऋषि ने शनि प्रदोष व्रत करने के लिए कहा। तीनों प्राणी प्रदोष व्रत करने लगे। कुछ समय पश्चात प्रदोष व्रत आया, तब तीनों ने व्रत का संकल्प लिया। छोटा लड़का जिसका नाम शुचिव्रत था, एक तालाब पर स्नान करने को गया तो उसे मार्ग में स्वर्ण कलश धन से भरा हुआ मिला। उसको लेकर वह घर आया। प्रसन्न होकर के माता से कहा कि माता, यह धन मार्ग से प्राप्त हुआ है। माता ने धन को देख करके शिव महिमा का वर्णन किया। राजपुत्र को अपने पास बुलाकर बोली, देखो पुत्र, यह धन हमें शिवजी की कृपा से प्राप्त हुआ है। अतः प्रसाद के रूप में दोनों पुत्र आधा आधा बांट लो। माता का वचन सुनकर के राजपुत्र ने शिव पार्वती का ध्यान किया और बोला, धन आपके पुत्र का ही है, मैं इसका अधिकारी नहीं हूँ। मुझे शंकर भगवान और माता पार्वती जब देंगे तब लूँगा। इतना कहकर वह राजपुत्र शंकर जी की पूजा में लग गया। एक दिन दोनों भाइयों का प्रदेश भ्रमण का विचार हुआ। वहाँ उन्होंने अनेक गंधर्व कन्याओं को क्रीड़ा करते हुए देखा। उन्हें देख करके शुचिव्रत ने कहा, भैया, अब हमें इससे आगे नहीं जाना है। इतना कह शुचिव्रत उसी स्थान पर बैठ गया, परंतु राजपुत्र अकेला स्त्रियों के बीच में जा पहुंचा। वहाँ एक स्त्री अति सुंदर राजकुमार को देख करके मोहित हो गई और राजपुत्र के पास पहुंचकर कहने लगी कि हे सखी, इस वन के समीप ही जो दूसरा वन है, तुम वहाँ जाकर देखो। भांति भांति के पुष्प खिले हैं, बड़ा सुहावना समय है। उनकी शोभा देखकर आओ, मैं यहाँ बैठी हूँ।
मेरे पैर में बहुत पीड़ा है। ये सुनकर सब सखियाँ दूसरे वन में चली गईं। वह अकेली सुंदर राजकुमार की ओर देखती रही। उधर राजकुमार भी कामुक दृष्टि से निहारने लगा। युवती बोली, आप कहाँ रहते हैं? वन में कैसे पधारे? किस राजा के पुत्र हैं? क्या नाम है? राजकुमार बोला, मैं विदर्भ नरेश का पुत्र हूँ। आप अपना परिचय दें। युवती बोली, मैं विद्रविक नामक गंधर्व की पुत्री हूँ। मेरा नाम अंशुमति है। मैंने आपके मन स्थिति को जान लिया है कि आप मुझ पर मोहित हैं। विधाता ने हमारा तुम्हारा संयोग मिलाया है। युवती ने मोतियों का हार राजकुमार के गले में डाल दिया। राजकुमार हार स्वीकार करते हुए बोला, हे भद्रे, मैंने आपका प्रेमोपहार स्वीकार कर लिया है, परंतु मैं निर्धन हूँ। राजकुमार के इन वचनों को सुनकर गंधर्व कन्या बोली कि मैं जैसा कह चुकी हूँ वैसा ही करूँगी। अब आप अपने घर जाएं। इतना कहकर वह गंधर्व कन्या सखियों से जा मिली। घर जाकर राजकुमार ने शुचिव्रत का सारा वृत्तांत कह सुनाया। जब तीसरा दिन आया, वह राजपुत्र शुचिव्रत को लेकर उसी वन में जा पहुंचा। वहीं गंधर्व राज अपनी कन्या को लेकर आ पहुंचा। इन दोनों राजकुमारों को देख करके आसन दे के कहा कि मैं कैलाश पर गया था। वहाँ शंकर जी ने मुझसे कहा कि धर्मगुप्त नाम का राजपुत्र है जो इस समय राज विहीन निर्धन है, मेरा परम भक्त है। हे गंधर्वराज, तुम उसकी सहायता करो। मैं महादेव जी की आज्ञा से इस कन्या को आपके पास लाया हूँ। आप इसका निर्वाह करें, मैं आपकी सहायता कर आपको राजगद्दी पर बैठा दूंगा। इस प्रकार गंधर्वराज ने कन्या का विधिवत विवाह कर दिया। विशेष धन और सुंदर गंधर्व कन्या को पाकर राजपुत्र अति प्रसन्न हुआ। भगवान कृपा से यह समयोपरांत अपने शत्रुओं को दमन करके राज्य का सुख भोगने लगा। बोलिए शंकर भगवान की जय, बोलिए उमापति महादेव की जय। प्रिय श्रोताओं, मैं आशा करता हूँ आपको यह कथा बहुत अच्छी लगी होगी। तो कृपा करके वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय अवश्य लिखें। जय श्री राधे।